Hi friends, welcome to Mydvija. Hard breast postpartum, आपके डिलीवरी के 2-3 दिन बाद, कभी बच्चा ज़्यादा देर सो गया है तो इनिशियल डेज में जब भी आप नई नई मम्मा होते हो, अगर बहुत हार्ड ब्रेस्ट है तो ब्रेस्ट फीडिंग करना डिफिकल्ट हो जाता है। कभी कभी फैमिली बोलता है कि हार्ड ब्रेस्ट है मतलब ब्रेस्ट में लंप हो गया है, हार्ड ब्रेस्ट है तो बहुत ज़्यादा पेनफुल है। तो एग्जैक्टली हार्ड ब्रेस्ट होता क्यों है, हम लोग हार्ड ब्रेस्ट कम करने के लिए क्या कर सकते हैं और क्यों हार्ड ब्रेस्ट होता है तभी बच्चे को ब्रेस्ट फीडिंग करने में तकलीफ होता है, ये सब चीजें इन डिटेल जानेंगे आज के पर्टिकुलर वीडियो में। चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। इन बिटवीन अगर आप में से किसी को मुझसे ट्रेन होना है, याद रखो ब्रेस्ट फीडिंग के लिए प्रेगनेंसी में ट्रेन होना is very very important. अगर आप में से कोई प्रेग्नेंट है और आपको मुझसे ट्रेन होना है, get in touch with us on www.mydvija.com। चलिए शुरू करते हैं। टन, ये क्या है? ये तो एप्पल है श्रेया। मेरे पास दांत है, मैं एप्पल खा सकती हूँ? खा सकती हूँ। समझो मेरे पास दांत नहीं है तो क्या मैं ये एप्पल खा पाऊंगी? नहीं खा पाओगे ना श्रेया, फिसल जाएंगे आपके गम्स एप्पल के ऊपर से। एग्जैक्टली वही चीज, जब भी आपका ब्रेस्ट हार्ड हो जाता है और बच्चे के पास दांत नहीं है तो हार्ड ब्रेस्ट के ऊपर से बच्चे का मुंह फिसल जाता है और ब्रेस्ट फीडिंग नहीं हो पाता है। दूसरा चीज, आप लोग कार का कांच विजुअलाइज कर सकते हो। वो जो कांच है उसके ऊपर अगर किसी ने जोर से पत्थर मारा या कुछ चीज जोर से जर्क किया तो क्या हो जाएगा, उस पूरे कार के ऊपर छोटे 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 क्रैक्स पड़ जाएंगे। यस, हार्ड ब्रेस्ट पे अगर जबरदस्ती आपने या बच्चे ने जर्क डालने की कोशिश की तो ये ब्रेस्ट पे, निपल पे, ओरियोला पे, ब्राउन एरिया में क्रैक्स क्रिएट कर सकता है। तो ये एक बहुत कॉमन वजह है कि आप लोगों को हार्ड ब्रेस्ट पे ब्रेस्ट फीडिंग कराना बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाता है। शायद सोल्यूशन क्या है? बहुत इजी सोल्यूशन है। ब्रेस्ट को सॉफ्ट कर दो और फिर फीड करो। ये वीडियो एंड तक जरूर देखना because हम लोग डिटेल में सोल्यूशन का हर स्टेप डिस्कस करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। Hard breast post delivery third day fourth day hard breast क्यों होता है? बहुत इंपॉर्टेंट वजह, because आपको पहले 3 दिन दूध है ही नहीं, कोलेस्ट्रम निकलता है जिसको हम लोग माँ का फर्स्ट मिल्क या इनिशियल मिल्क बोलते हैं, जो थोड़ा सा येलो कलर का स्टिकी सा दूध होता है। बट जैसे ही आपका थर्ड डे शुरू हो जाता है वैसे आपको एक्चुअल मिल्क फ्लो शुरू होता है। और किन किन लड़कियों के केस में ये सडनली बहुत सारा दूध आता है, बट बच्चे का उतना भूख तो है नहीं, बच्चे का उतना कैपेसिटी है नहीं, एंड सेकेंडली आपके पोर्स भी उतने ज़्यादा ओपन नहीं है कि इतना सारा दूध आप लोग बहुत अच्छे से रिलीज कर सको। तो उसकी वजह से आपके ब्रेस्ट पत्थर की तरह हार्ड हो जाता है। तो कुछ कुछ लड़कियां बोलते हैं मेरा ब्रेस्ट सडनली डबल साइज का हो गया, सडनली मैं रात में सोई थी और उठी थी तो ब्रेस्ट बहुत हेवी और हार्ड हो गया। हॉस्पिटल का स्टाफ, घर वाले बोल रहे बाप रे हार्ड ब्रेस्ट को निचोड़ निचोड़ के दूध को बाहर निकालो नहीं तो गांठें हो जाएगी। Now here we come to the second part of solution. आप लोगों को ऑब्जर्व होगा अगर हार्ड ब्रेस्ट पे तुम लोग और जोर से प्रेस करके दूध निकालने का कोशिश करोगे तो दर्द बहुत ज्यादा होता है एंड it's sometimes unbearable. आप में से जिन लोगों के साथ ये एक्सपीरियंस हो चुका है, जिन लोगों के साथ अभी एक्सपीरियंस हो रहा है, आप लोग इस चीज को लेके अग्री करोगे। तो ये एक बहुत ज्यादा जरूरी है कि इस पार्ट को नेचुरली थोड़ा सा सॉफ्ट करने का कोशिश करो। तो कैसे कर सकते हो? आप लोग खुद वॉशरूम में जाओ या सिंक पे गर्म पानी मग से दोनों ब्रेस्ट के ऊपर पोर करो। एक 5 से 10 मिनट हॉट फर्मेंटेशन करने के बाद मिल्क रिलीज इजी हो जाता है। और फिर आप अगर प्रेस करके थोड़ा दूध निकालते हो, कितना दूध निकालना है श्रेया? ये जो हार्डनेस है ये कम होने तक। बहुत सारे लोग सारा दूध निकाल के ब्रेस्ट को एम्प्टी करते हैं और आधे घंटे में तो वापस रिफिल हो जाता है, तो और कंफ्यूजन बिल्डअप होता है। सी, ब्रेस्ट फीडिंग ये डिमांड सप्लाई मैकेनिज्म है। अगर आपने पूरा दूध एक्सप्रेस करके निकाल दिया तो ब्रेन को लगता है अरे बाप रे दूध खत्म हो गया और दूध भेजो। जहां पे हम लोग को ये नहीं चाहिए, हम लोग को ब्रेन को सिग्नल भेजना है जितना जरूरत है वैसे दूध भेजो। तो one of the easiest way, गर्म पानी से सेको, फिर 12 o'clock 6 o'clock पूरे ब्रेस्ट पे 25 मिनट्स ईच स्टेज पे प्रेस करके थोड़ा सा दूध को निकालो, ब्रेस्ट को सॉफ्ट करो, ये निकाला हो दूध रख दो साइड में, और फिर बच्चे को ब्रेस्ट फीडिंग के लिए लो। बच्चा ये सबसे बेस्ट इंसान है जो आपके हार्ड ब्रेस्ट को सॉफ्ट करेगा। दूसरा चीज, बच्चा वो डिमांड सेट करेगा जितना बच्चे की जरूरत है। और तीसरा चीज, जो पेन है निकालने का वो आपको नहीं होगा। तो आप लोगों को याद रखना है, उतना ही दूध निकालो कि ब्रेस्ट थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए, ताकि आप उसको अच्छे से पकड़ पाओ, और फिर बच्चे को प्रॉपर लैचिंग के साथ ब्रेस्ट फीडिंग के लिए दो। इससे होगा क्या, क्रैक्स नहीं होगा, हर्ट भी नहीं होगा, और बच्चे का ग्रिप भी बहुत अच्छे से बैठ जाएगा निप्पल के ऊपर। तो this becomes a very very easy way.
थर्ड थिंग, शायद घर वाले डराते हैं कि अगर आपने कड़क ब्रेस्ट पूरा एम्प्टी नहीं किया तो उसमें गांठें हो जाएंगी। जेन्युइनली स्पीकिंग लंप फॉर्मेशन हो सकता है अगर आप लोगों ने वो ब्रेस्ट फीड किया ही नहीं या लूज नहीं किया तो। जैसे ही हार्ड हो जाता है, the way I told you, hot fermentation, थोड़ा सा रिलीज, फिर बच्चे का feeding. In case of hard breast आप लोग को ऑब्जर्व करना है कि मोर ऑफन बच्चे को ब्रेस्ट फीडिंग के लिए लो। से रूटीनली डॉक्टर बोलते हैं कि 2-2 घंटे बाद ब्रेस्ट फीडिंग कराओ, मगर अगर आपके पास हार्ड ब्रेस्ट है, दूध ज़्यादा है, तो हर 1-1 घंटे बाद सेम प्रोसेस, गर्म पानी, ब्रेस्ट थोड़ा सा सॉफ्ट, फिर बच्चे को फीडिंग के लिए लो। वैसे भी आप लोग दूध निकाल के वेस्ट कर रहे हो, उससे बेटर है कि वो दूध बच्चे के पेट में जाएगा और बच्चे के न्यूट्रिशन के लिए भी हेल्प करेगा। So more often breast feeding ये बहुत अच्छा सोल्यूशन है हार्ड ब्रेस्ट को सॉफ्ट करने के लिए। याद रखो ऑल ऑफ you, इस सब साइकिल में कुछ निगेटिव चीज़ें भी हैं, हम लोग उसके बारे में भी बात करेंगे। थर्ड रेमेडी, आप लोग और एक आइडिया कर सकते हो, अगर आप लोग उठ के बेसिन तक नहीं जा सकते तो गर्म पानी लो, गर्म पानी में नैपकिन या टॉवेल डिप करो, उसको निचोड़ो और वो ब्रेस्ट के ऊपर रख दो। इससे आपका ब्रेस्ट जल्दी सॉफ्ट होने में हेल्प हो जाएगा। अगर आप यहाँ से दूध पिलाते हो तो आप लोग यहाँ पे भी नैपकिन रख सकते हो, उससे ये वाला ब्रेस्ट भी सॉफ्ट होने में हेल्प होगा। नेक्स्ट थिंग, श्रेया अगर मुझे हाथ से थोड़ा भी दूध निकालने को नहीं आ रहा है तो हम लोग क्या करें? तो फिर आप लोग गर्म पानी से, हॉट फर्मेंटेशन आपके लिए बहुत जरूरी है। हार्ड ब्रेस्ट से जब भी दूध निकलेगा तो आपको सडनली बहुत सारा दर्द हो सकता है। अगर आप लोग उसको हॉट फर्मेंटेशन करोगे तो आपको बहुत दर्द नहीं होगा। हॉट फर्मेंटेशन ले लो, फिर ब्रेस्ट पंप से दूध निकालो। कितना दूध निकालना है उतना ही निकालना है कि आपका ब्रेस्ट थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए और आप बच्चे को फीड कर पाओ। बट बच्चे को फीड कराना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। Fourth remedy, cold leaves remedy. अगर आपको लगता है कि गर्म से आपको उतना आराम नहीं पड़ रहा है तो आप हॉट कोल्ड का कॉम्बिनेशन कर सकते हो। कैबेज के मतलब गोभी के पत्ते डीप फ्रीजर में रख दो, फिर उसको ब्रा के अंदर 15 मिनट के लिए रखो। उस ठंडेपन से आपका जो ठनक रहा है, दुख रहा है, वो काफ़ी हद तक कम हो जाएगा। फिर हॉट फर्मेंटेशन दो और फिर एक्सप्रेस करके थोड़ा सा निकाल के फीडिंग के लिए बच्चे को, तो भी आपको तकलीफ नहीं होगा। यूजुअली हार्ड ब्रेस्ट कितने दिन तक रहता है? Initial probably 3 to 15 days के बीच में। मोस्ट ऑफ the girls के केस में third day, fourth day, fifth day के बाद ये थोड़ा थोड़ा सेटल हो जाता है और उसके बाद वो सिर्फ क्लस्टर फीडिंग के वक्त, मतलब बच्चा अगर 4-5 घंटे सोया तो ही तकलीफ होगा, अदरवाइज नहीं होगा। बट आप लोगों को ये बात याद रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि जब भी जब भी होता है आपको सेम सीक्वेंस फॉलो करना है। निगेटिव पार्ट ऑफ it, बहुत सारी लड़कियों के केस में ब्रेस्ट हार्ड हो गया है, बच्चा बहुत रो रहा है, मैं निकाल नहीं पा रही हूँ, तो फिर माइट भी प्रेफरेंस देते हैं चलो बच्चे को एटलीस्ट रोता हुआ तो चुप करा दो, तो थोड़ा सा बच्चे को टॉप मिल्क दे दो।
प्रॉब्लम क्या है, आपके पास बहुत सारा दूध है, अगर वो बच्चे को लैच करके पीने के लिए नहीं दोगे तो धीरे धीरे डिमांड सप्लाई मैकेनिज्म कॉम्प्रोमाइज हो जाएगा। अगर वो दूध यूज़ में नहीं आता है तो आपको ऑब्जर्व हो सकता है कि कुछ दिनों के बाद मिल्क फ्लो ड्रॉप होने लग गया है या मिल्क फ्लो कम हो रहा है। अगर किसी को भी हार्ड ब्रेस्ट है, I understand, मुझे पूरी तरह से पता चला कि आपको बहुत तकलीफ हो रही है, specially the third day fourth day, stitches का हीलिंग अब तक बाकी है, आप ठीक से बैठ नहीं पा रहे हो, कन्फ्यूजन्स बहुत ज़्यादा है, उसके साथ ये चीज़। बट यस, अगर आप सेम सीक्वेंस फॉलो करोगे एक 3-4 दिन के लिए, आपका वो तकलीफ पूरी तरह से हील हो जाएगा और to be very very frank आपको तकलीफ होगा ही नहीं। तो हार्ड ब्रेस्ट और ब्रेस्ट फीडिंग मैनेज करना इस ट्रिक के साथ बहुत ज़्यादा आसान हो सकता है। तो प्लीज़ ट्राई करो और हम लोगों को कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताना क्या आपका न्यू मदरहुड का जर्नी थोड़ा सा ईजी हुआ। Thank you so much all of you for trusting Mydvija. अगर आपको हमारे वीडियोस अच्छे लग रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, लाइक करना एंड अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करना। Have a great time and bye.